जय हिंद गाइस। तो यहाँ पे आपकी जो क्लासेस हैं entrance exam की preparation के लिए वापस से शुरू हो गई हैं। तो आज का जो हमारा सेशन है वो General knowledge का और कुछ करंट अफेयर्स का मिक्सचर यहाँ पे होने वाला है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। सो यहाँ पे अगर आप entrance exam की preparation कर रहे हैं तो इसको कंटिन्यू रखिए और अब आपको डेली क्लासेस मिलती रहेंगी। आज फ़िलहाल हमारा General knowledge का जो आपका सेशन है इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन आपका जो दिया हुआ है, इसमें पूछा गया है आपसे कि जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होगा। तो यहाँ पे जीएसटी का फुल फॉर्म आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, gift service tax, goods and service tax, good staff termination या फिर नन। तो इसमें अगर हम सही आंसर देखें तो आपका goods and service tax option number B यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और गाइज अगर आप हमारी फैमिली में नए हैं तो फैमिली से अभी जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबाइए, जिससे आने वाले दिनों में आपको सभी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। और क्लासेस भी यहाँ पे हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसका भी नोटिफिकेशन आता रहेगा। सो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है, आप देख सकते हैं कि largest producer of mica in India. ठीक है, अब इन इंडिया पूछा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। वर्ल्ड लेवल पर अलग आंसर होगा और इंडियन लेवल पर अलग आंसर होगा। यहाँ पे हम इंडियन लेवल पर पूछ रहे हैं कि जो माइका का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, अ, स्टेट जो है वो कौन सा है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका जो है आंध्र प्रदेश जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शंस में अवेलेबल नहीं है, बट जो करेक्ट आंसर है वो आपका आंध्र प्रदेश है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ये सारे ही ऑप्शंस यहाँ पे गलत हैं। आंध्र प्रदेश जो है इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, LPG concept came in. LPG यहाँ पे आप लिक्विड पेट्रोलियम गैस ये मत समझिएगा, एलपीजी से मतलब है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। ये तीन जो हैं आपके कॉन्सेप्ट आए थे न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी में, एनआईपी में। तो वो जो है वो पॉलिसी जो है आपका 1990 और 1991, ये जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे ये दो कैसे देखिए कि जो कॉन्सेप्ट है वो तो 90 में आ गया था, 1990 में, बट यहाँ पे जो आपका इम्प्लीमेंट हुआ था ना वो 1991 में आया था। ठीक है, 1990 में आ गया था और 1991 में इम्प्लीमेंट हो गया था, तो इसलिए आपका यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा फिलहाल के लिए। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि शुरुआती दौर में जब आया था कॉन्सेप्ट तो ये 1990 में आया था, लेकिन जो इम्प्लीमेंट हुआ था वो 1991 में हुआ था। ऐसे कई क्वेश्चंस आपको मिलेंगे देखने को और ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में उठाते हैं आपके एग्जामिनर, ताकि जो बच्चे हैं वो कन्फ्यूज़ होके कुछ यहाँ पे जिनको एग्जैक्ट पता होगा वही कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है question number four, demonetisation in India. बहुत ही ज़्यादा चर्चित क्वेश्चन है, आप सभी को पता भी होना चाहिए कि जो डीमोनेटाइजेशन है वो कब हुआ था। डेट आपको बताना है डीमोनेटाइजेशन की।
तो 8 नवंबर 2016, 10 नवंबर 2016, 9 नवंबर 2016 या फिर 18 नवंबर 2016। तो अगर हम इसका करेक्ट आंसर देखें तो आपका जो 8 नवंबर है, 8 नवंबर 2016 यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हाईएस्ट पद्म अवार्ड की बात करें यहाँ पे तो हाईएस्ट पद्म अवार्ड आपसे पूछा गया है, तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो हाईएस्ट पद्म अवार्ड है वो कौन सा होता है। पद्म विभूषण, पद्म भूषण, भारत रत्न या फिर ऑल। अब आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। अगेन जो हाईएस्ट पद्मा अवार्ड है वो है पद्म विभूषण, ठीक है, ना ही पद्म भूषण और भारत रत्न तो बिल्कुल नहीं होगा इसमें। जब हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड पूछा जाएगा तब आपका हो जाएगा भारत रत्न, अदरवाइज जब हाईएस्ट पद्म अवार्ड पूछेंगे तो यहाँ पे पद्म भूषण, पद्म विभूषण ही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्रेन टू पाकिस्तान की बात करें तो यह किसने लिखा है ये आपको यहाँ पे बताना है। खुशवंत सिंह, हरदयाल, एम के गांधी या फिर ऑल। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ट्रेन टू पाकिस्तान जो है वो आपकी लिखी गई है खुशवंत सिंह के द्वारा। याद रखिएगा ये बुक्स भी आपके एग्जाम्स में पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो स्मॉल पॉक्स का जो वायरस है वो पूछा गया है, वेरियोला, वेरिसेला या फिर ऑल। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, स्मॉल पॉक्स का पूछेगा तो आपका वेरियोला आंसर होगा, और अगर चिकन पॉक्स का पूछेगा तो आपका यहाँ पे हो जाएगा वेरिसेला, ठीक है। तो चिकन पॉक्स का वेरिसेला और स्मॉल पॉक्स का वेरियोला। अब कैसे आप याद कर सकते हैं, इसमें आप देख सकते हैं इसमें क्या है, वेरिसेला, सी है ना, तो सी से आप चिकन डायरेक्ट याद रख कर लीजिएगा और इसका अपोजिट वेरियोला, तो ये स्मॉल पॉक्स हो जाएगा। ये वेरिसेला याद कर लेंगे आप तो वेरियोला का ऑलरेडी कनेक्ट कर सकते हैं आप स्मॉल पॉक्स से। आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर 8 यहाँ पे आपके सामने है, largest desert on earth. Again यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि लार्जेस्ट डेजर्ट ऑन अर्थ पूछा गया है, ना कि largest desert in India. Earth level पर पूछा गया है तो इसमें Antarctica, Thar desert, Sahara desert या फिर ऑल। तो आपको ध्यान रखना है इसमें जो आपका करेक्ट आंसर बनेगा वो आपका हो जाएगा एंटार्क्टिका, ठीक है। Largest desert on earth is Antarctica. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने है। यहाँ पूछा गया है आपसे कि जो साकेत है, आप सभी को पता होगा साकेत, ये जो है किसके द्वारा लिखी गई है, मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, कालिदास या फिर कबीरदास। तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका मैथिली शरण गुप्त। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। क्वेश्चन नंबर 10 आपका पूछा जा रहा है कि Yakshagana is related to which state. Yakshagana जो है वो किस स्टेट से इसमें से रिलेटेड है, कर्नाटका, बिहार, आसाम या फिर बिहार।
अब आप लोग को लग रहा होगा कि ये करेक्ट आंसर है क्योंकि दो बार रिपीट हो गया है, but this is not the correct answer. जो करेक्ट आंसर है वो आपका है कर्नाटका। याद रखिएगा, बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, यक्षगान जो है आपका कर्नाटका से रिलेटेड है। अभी जो हाल ही में बात करें सेंसेक्स, सेंसेक्स आप सभी को पता है मार्केट से रिलेटेड है। दो हमारे पास होती है, एक एनएससी और एक होता है यहाँ पे सेंसेक्स। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो इसने एक रिकॉर्ड अभी ब्रोक किया था तो कितना, मतलब मैक्सिमम ये कितने तक पहुँच गया था। तो आपको याद रखना है कि जो सेंसेक्स है हमारा वो यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड तक पहुँच गया था, ठीक है। यहाँ पे आप फिफ्टी लिखा है, इसको आप सिक्स कर लीजिए तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। फिफ्टी तो अभी चल ही रहा है, लेकिन जो हाईएस्ट वाला जो था, जितना हाईएस्ट गया था तो वो सिक्सटी थाउजेंड हाईएस्ट गया था। और ये क्वेश्चन सब पूछे गए हैं, ठीक है। तभी आप ये मत सोचेगा कि मतलब कहीं से भी उठा लाएँ क्वेश्चन, यार मतलब एक्सपीरियंस के बेसिस पर आपको क्लासेस करवा रहे हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हम ऑलरेडी सिलेक्शंस दे चुके हैं अपनी क्लासेस के थ्रू, तो उसमें कुछ डाउट तो आपको होना ही नहीं चाहिए। सो, यहाँ पे क्वेश्चन ट्वेल्व की बात करें, largest bone in human being, तो आपको बताना है फेमोर, स्टेपीज, अल्ना। तो largest bone of human being की बात करें तो यहाँ पे फेमोर हो जाएगा, जो आपकी थाई बोन होती है ना, वही होती है यहाँ पे फेमोर, तो यही आपकी जो है लार्जेस्ट बोन होती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपका पूछा गया है, constitution was implemented on. Constitution से कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं, एक सेपरेट सेशन में आपको सारे कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं वो करवा दिए जाएंगे। अभी के लिए फ़िलहाल आप ये याद रखिए, जो इम्प्लीमेंट है वो अलग डेट पे किया गया और एडॉप्ट जो है, ठीक है, वो अलग डेट पे किया गया। एडॉप्ट हम किसी चीज़ को जैसे हमने ले लिया, लेकिन हम उसको इम्प्लीमेंट कब करेंगे ये हो सकता है कि डेट वेरी कर जाए, तो लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में जो है, कॉन्स्टिट्यूशन के केस में ये दोनों ही डेट्स वेरी करती हैं। यहाँ पे पूछा गया इम्प्लीमेंट, तो ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन आपसे पूछे गए हैं यहाँ पे, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन अंबेडकर जी, गांधी जी या फिर जवाहरलाल नेहरू। जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसको ड्राफ्ट करने के लिए कमेटी बनी थी, ठीक है, उस और उस कमेटी का जो चेयरपर्सन थे वो कौन थे, तो आपको याद रखना है अंबेडकर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, भीमराव अंबेडकर जी। आगे बढ़ते हैं, H one N one is related to, तो आपको बताना है एच वन एन वन जो है वो आपका किससे रिलेटेड है, तो याद रखना है स्वाइन फ्लू से रिलेटेड है आपका एच वन एन वन। तो गाइज यही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। I know थोड़ी सी परेशानी आपको हुई है, माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। बट यहाँ पे जो कुछ यहाँ पे इतनी दिनों से एबसेंट चल रही थी क्लासेस, ठीक है, तो मैंने सोचा आपको एक, एक क्लास दे देते हैं। बाकी अब से आपकी जो है प्रॉपर सेशन चलता रहेगा और प्रॉपर क्लासेस आपको मिलती रहेंगी, आपको वरी नहीं होना है। अगर कुछ भी किसी भी सब्जेक्ट में आपको दिक्कत आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए, हम उसके लिए भी आपकी जो है क्लासेस प्रोवाइड कर देंगे उस टॉपिक पर, या किसी पर्टिकुलर करंट अफेयर पे भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फैमिली में नए हैं तो फैमिली को सब्सक्राइब कर दीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, ताकि वो सभी स्टूडेंट्स जो यहाँ पे तैयारी करना चाहते हैं, एक अच्छा College लेना चाहते हैं, एक अच्छी University में अपना एडमिशन चाहते हैं, तो वो अपनी तैयारी को अभी से ही शुरुआत कर सकें और एक बेहतर तरीके से एक सही रास्ते पर चल के अपने मुकाम को हासिल कर सकें। वीडियो अगर अच्छी लगी हो, क्लास अगर अच्छी लगी हो, कंटेंट अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। बहरहाल आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ नए टॉपिक्स, कुछ नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए रिवीजन करते रहिए। प्लेलिस्ट सभी जो हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। किसी भी तरीके की परेशानी, किसी भी तरीके की दिक्कत है तो हमारे सोशल मीडिया साइट्स पे भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और बता दें कि जो आपको पीडीएफ वगैरह है वो हम टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड कर देंगे, तो टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अभी ज्वाइन कर लीजिए और बाकी पीडीएफ्स आपको वहाँ पे मिलती रहेंगी। अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और तैयारी करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।